क्या लगा था सबको कि jhanak चुपचाप इस ट्रॉफी को हार जाने के बाद सब कुछ भूल भुलाकर यहाँ से चले जाएगी? jhanak उन सभी को सजा नहीं दिलाएगी जो जो उन्होंने आज तक jhanak के साथ इस शो में किया था। jhanak के ऊपर ये संगीन आरोप लगाए थे, ड्रग्स कंज्यूम का आरोप लगाया था, पिल्स खाने का आरोप लगाया था और न जाने वार्डरोब माल फंक्शन के बीच में क्या क्या बातें बोली थी, कैरेक्टर के ऊपर जो जो उंगली उठाई थी। यानी अब jhanak ने यह सोच लिया है कि शो खत्म हो गया है, लेकिन सबका हिसाब करना ज़रूरी है, क्योंकि ये सभी को मैंने ऐसे ही छोड़ दिया तो ये लोग आगे भी मेरे साथ ऐसा ही करते रहेंगे और इनको यह लगेगा कि मैं कमजोर हूं। इसीलिए jhanak का सीआईडी का खेल शुरू हो चुका है और अब jhanak का अगला शिकार कौन है, आइए जानते हैं आज के इस खास रिपोर्ट में। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Times Of Media में, जहां पर मैं वेणु कुमार आपके अपने पसंदीदा शो jhanak से जुड़े एक और अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं। जहां पर बात करें ना तो अब ये शो ऑलरेडी खत्म हो चुका है, डांस वाला रियलिटी शो, जहां पर jhanak ने अपने आप को हराया और jhanak ने आज एक लंबी चौड़ी स्पीच भी दी थी, जहां पर jhanak ये बताती है कि वो कैसे एक चाय वाली थी, यहाँ पर काम वाली थी, उन्हीं स्टूडेंट्स के उन्हीं स्टूडेंट्स को सर्व करती थी, लेकिन उन्हीं स्टूडेंट्स ने ये सोचा कि ये जो हमें सर्व कर रही है ये हमारे साथ हमारे स्टेज को शेयर करेगी, ये उन्हें शायद थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा होगा और ये मैं मानती हूँ कि हाँ मेरी गलती है, लेकिन मुझे गुरुजी हमारे रुद्र प्रताप सिंह, जिन्होंने मुझे यहाँ इतना बड़ा मौका दिया, जिनके कारण आज मेरी ज़िंदगी का सपना पूरा हो रहा है, मुझे भले ही जीत ना मिली हो लेकिन कहीं ना कहीं उनमें कोई कमी नहीं है, कमी मुझ में है। और वहीं दूसरी तरफ आज jhanak सीधे सीधे ना एक बहुत बड़ी बात और भी बोलती है। jhanak ये बोलती है कि भाई मुझे ना ये जो जीत है ना, ये जीत हार की कोई फिक्र नहीं है, क्योंकि मैं आज हारी हूँ खुद से, ना कि यहाँ पे कोई जीता है मुझसे। मैं हारी हूँ और मैं अपने हार को डेडिकेट करना चाहती हूँ इस दुनिया में इकलौते ऐसे इंसान को जिसके लिए मैं अपनी जान भी दे सकती हूँ। ऐसा कहने के बाद jhanak ना अनिरुद्ध को देखती तो है, अनिरुद्ध की तरफ देखती है, टुक टुक देखती है, लेकिन अनिरुद्ध का नाम नहीं लेती है। लेकिन वहाँ पे मौजूद अर्शी और बाकी लोग समझ जाते हैं और अर्शी इस वक्त jhanak को गुस्से से देख भी रही होती है। लेकिन jhanak का स्पीच यहीं खत्म नहीं होता है, बल्कि jhanak इसके बाद और भी नई नई बातें करती है। jhanak बताती है कि भाई अब ना यहाँ से एक नया सिलसिला शुरू करना है, मैं अपनी ज़िंदगी को एक नए पड़ाव पर लेकर जाना चाहती हूँ, इसलिए यहाँ पर जो जो मेरे साथ जो जो चीज़ गलत हुई है ना, मैं पहले आप लोगों को उनके बारे में बता देती हूँ। जहाँ पर वो कुमार सानू सर को ये बताती है कि जी सर मेरे साथ ना क्या क्या हुआ, पिल्स वगैरह ये सब चीज़ ना ये मैंने नहीं किया, क्योंकि मुझे पिल्स लेने की आदत ही नहीं है। भला हम भी तो जानते हैं कि भाई कभी भी jhanak को पिल्स लेने की आदत ही नहीं है, उसकी उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। jhanak भी यही बताती है कि मुझे उसकी ज़रूरत पड़ती ही नहीं है, मैं अपना टाइम टू टाइम खाना खाती हूँ, सोती हूँ, अपना दिनचर्या जो भी है डेली रूटीन अपना अच्छे से फॉलो करती हूँ, तो मुझे इन सब की क्या ज़रूरत है। वहीं दूसरी तरफ ये बोलती है कि मुझे पिल्स लेकर डांस परफॉर्मेंस करने की भी ज़रूरत नहीं है, मैं अपने प्रतिभा को पहचानती हूँ, मुझे अपने ऊपर भरोसा है, बस इतनी सी बात है। यहाँ पर jhanak ये भी बोलती है कि हाँ मुझे वो दिया गया है पिल्स और किसने दिया है मुझे ये भी पता है। और उस वक्त ना वो उन स्टूडेंट्स को देखने रहती है जो कि साइना इन सारे लोग मौजूद होते हैं।
और उन लोगों को एक पल के लिए ये लगता है कि भाई यहाँ पे होने के बाद jhanak ने नाम नहीं लिया है तो शायद उनको छोड़ देगी। लेकिन jhanak अपने स्पीच को धीरे धीरे आगे बढ़ाती है और jhanak फिर ये बोलती है कि भाई कहीं ना कहीं ना मैं चाहती हूँ कि उन स्टूडेंट्स ना ऐसी गलती दोबारा ना करे, इसीलिए वो अपने फ्यूचर में आगे बढ़े और किसी के साथ भी ऐसा बदसलूकी ना करे। शायद किसी के ऐसे इनके हरकत की वजह से किसी की जान चली जाए, ये भी तो हो सकता है। इसीलिए jhanak क्या करती है, इसके बाद एक बात बताती है कि मैंने ना पुलिस में कंप्लेंट करा दी है और जल्द ही उनको सज़ा मिल जाएगी। यानी कुल मिलाकर अब सज़ा मिलने का, सज़ा दिलाने का जो खेल है ना jhanak ने वो शुरू कर दिया। और jhanak को ये खेल शुरू करना ही था दोस्तों, नहीं तो ना ये लोग jhanak को जीने नहीं देते। jhanak के ऊपर ऐसा jhanak क्या बेचारी है, वो कुछ नहीं कर सकती है, उसके साथ कौन है, यही सोचकर jhanak के साथ बार बार खिलवाड़ कर रहे थे ना ये लोग। अब देखो शो के खत्म होने के बाद भी शो की जो पेंडिंग काम है ना, जो असली काम है ना, उनको अब jhanak पूरा कर रही है, वो भी अब हारने के बाद। लेकिन यहाँ से ना jhanak ने एक और इशारा भी दिया है कि ऐसे कुछ लोग भी हैं सर, कुमार सानू सर, यहाँ पे शो में, जिन लोग ना मुझे आगे बढ़ते हुए नहीं देखना चाहते। ऐसे कुछ लोग हैं जिन लोग मुझे इस शो से डिस्क्वालीफाई कराने के लिए सारी जद्दोजहद में बढ़ गए थे। ऐसा बोल के jhanak बृजभूषण की तरफ भी देखती है। यानी कुल मिलाकर आज jhanak ने अपने स्पीच से ना पूरा स्टेज हिला डाला। स्टेज हिला हो या ना हो दोस्तों, लेकिन एक बात तय है कि बृजभूषण और अर्शी सृष्टि सभी हिल चुके हैं। बृजभूषण इसीलिए क्योंकि बृजभूषण ने पहले शनाया से क्या क्या कांड करवाए थे वो भी चीज़ पता चल चुका है। और कहीं ना कहीं अब शनाया, साइना, इन सभी के ऊपर पुलिस कंप्लेन कर दिया jhanak ने, और jhanak ने जाकर पुलिस को यह बता दिया है कि उसके साथ क्या क्या हुआ था। और jhanak ने ये चीज़ें ये भी बोली कि भाई मैंने ना शो के बीच में मैं चाहूँ तो कार्रवाई कर सकती थी, लेकिन मैंने इसलिए नहीं किया क्योंकि जिस शो में मैं जा रही हूँ और उसी शो की मेरे ही कारण रेपुटेशन गिरे हो, ये मैं नहीं चाहती हूँ। मैं नहीं चाहती हूँ कि मैं जिस शो में हूँ, मैं जिस स्टेज पर हूँ, उसका अपमान करूँ। लेकिन हाँ, उनको सज़ा दिलाना जरूरी है, इसलिए मैंने शो के ख़त्म होने का इंतज़ार किया। और इसके बाद jhanak करती है, मानना पड़ेगा भाई, मेकर्स को मानना पड़ेगा, यहाँ पे जो मैच्योरिटी दिखाते हैं ना भाई, वाकई मानना पड़ेगा। और jhanak के अंदर जो ये डायलॉग्स और इसे जो टैलेंट दिया जाता है इसे बोलने का, वो भी एक लेवल का है। क्योंकि सोचे ना दोस्तों कि कोई भी अगर दूसरा होता तो बीस शो को रुकवाता और जाके बखेड़ा करता, लेकिन यहाँ पे jhanak ने ऐसा कुछ नहीं किया। यही मैच्योरिटी है, क्योंकि वो अपने स्टेज का सम्मान करती है, अपने मंच का मान रखा है उसने। और कहीं ना कहीं यही नहीं बल्कि उसके बाद उन्होंने ये भी बोला jhanak ने कि मैं मानती हूँ कि यहाँ पूरा जो श्रेय है ना मैं अपने ऑडियंस को देना चाहती हूँ, जो मेरे वोटर्स हैं जिन्होंने वोट किया, उन्हीं के दम पे मैं यहाँ तक पहुँची हूँ, उनको मैं तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ, सर झुकाकर उन्हें नमन करती हूँ। ऐसा बोलने के बाद jhanak को ये भी पता चलता है कि भाई अब ना थोड़ा अर्शी के बारे में बात कर लेती हूँ। जिसके बाद वो अर्शी के बारे में बात करती है, बताती है कि ये सारे लोग ना मेरे परिवार के ही हैं, हालांकि मेरे कोई खूनी रिश्तेदार है या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं रास्ते में ज़िंदगी के सफ़र में आगे बढ़ती चली गई और जो जो मिलते गए उन्हें मैं अपना परिवार मानती चली गई। लेकिन परिवार ने मुझसे क्या किया, मुझे तो परिवार ने आज अकेला छोड़ दिया और परिवार ने इस तरीके से मेरे को कोसा पीटा वीटा कि आज मैं उनके साथ रह ही नहीं पा रही हूँ। और ऐसा बोल के बिना jhanak ना अनिरुद्ध को ही देखती है। यानी कुल मिलाकर अब एक एक का नंबर चालू हो चुका है दोस्तों।
अब jhanak एक एक को करके सबक सिखाने वाली है, एक एक का शिकार करने वाली है। और अगला शिकार बताओ दोस्तों कौन होने वाला है, वो है सृष्टि। दरअसल दोस्तों सृष्टि के बारे में कुछ आदित्य कपूर को पता चलता है, ऐसा कुछ सूत्रों का मानना है। सूत्रों की रिपोर्ट के मुताबिक अब सृष्टि को जेल के पीछे पहुंचाया भी जाएगा और सृष्टि को जेल के पीछे किस लिए पहुंचाया जाएगा ये हमारी एक और बड़ी रिपोर्ट भी है जो हमें आप, आप जो मैं आपको अगली रिपोर्ट में बताने वाला हूँ। लेकिन उसके पहले मैं आपको थोड़ी सी झलक बता दूँ ना, तो यहाँ पे jhanak ही है जो आदित्य कपूर के थ्रू में सृष्टि के ऊपर अटैक करने वाली है, सृष्टि को जेल के पीछे भेजने वाली है। हालांकि सृष्टि ने आए दिन कुछ ना कुछ jhanak के साथ किया था, लेकिन यही नहीं बल्कि jhanak और अर्शी के बीच में भी जो बातें हुई थी ना, उसमें भी अर्शी को उकसाने वाली सृष्टि थी, ये बात भी jhanak को पता है। वहीं दूसरी तरफ अब jhanak के लिए ना एक बहुत बड़ा टास्क आ गया, वो है अपने फ्यूचर को डिसाइड करना। लेकिन इसके पहले ये जो सीआईडी का काम है इसको तो jhanak पूरी तरीके से खत्म करके ही रहेगी। अब ऐसे में ये देखना होगा कि jhanak का अगला शिकार कौन होता है। क्या लगता है आपको कि क्या सृष्टि होगी या फिर बृजभूषण होगा, और क्या बृजभूषण को भी सलाखों के पीछे आप देखना चाहते हैं? मैं तो दोस्तों बोलता हूँ कि ना बृजभूषण, सृष्टि, अर्शी तीनों को एक साथ ही डाल दो भाई, और लगे हाथ यही तेजस मिलता है तो उसके ऊपर भी कोई कार्रवाई कर डालो और ना jhanak की ज़िंदगी के सारे मुसीबत हटा दो। वहीं दूसरी तरफ दोस्तों एक और कुछ सूत्रों का यह भी मानना है कि जल्द ही शो में एक नए स्टार कास्ट की एंट्री होने वाली है। आ, सबसे पॉपुलर चेहरे शक्ति अरोरा जो फिर से इस शो में नजर आ सकते हैं। हालांकि स्टार के अभी अभी गुमे किसी के प्यार में से निकले हैं और इस शो में वो नजर आने वाले हैं, ऐसा कुछ सूत्रों का मानना है। प्रोड्यूसर साहब ने भी इस बारे में थोड़ा सा सस्पेंस रखा हुआ है। अब देखना होगा कि क्या इस बारे में कोई पुष्टि मिलती है, क्या वाकई शक्ति अरोरा आते हैं, क्योंकि शक्ति अरोरा इस शो के नए लीड हो सकते हैं ऐसा माना जा रहा है। शो के टीआरपी, गिरते टीआरपी को ऊपर उठाने के लिए प्रोड्यूसर और मेकर्स ने यह डिसीजन लिया है। अब ऐसे में इसके ऊपर क्या कार्रवाई चलती है और कब तक हमें शक्ति अरोरा दिखते हैं, ये देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा। तो नए चेहरे के लिए और शो के आने वाले एपिसोड के लिए आप कितने एक्साइटेड हैं, अपना कीमती सुझाव कमेंट के जरिए ज़रूर बताइएगा। मुझे आपके कमेंट का बेसब्री से इंतजार रहेगा और मैं वेणु कुमार जल्दी मिलूंगा आपके साथ एक और नई अपडेट के साथ, वो भी jhanak के ही। तब तक मुझे इजाज़त दे और देखते रहें jhanak को स्टार प्लस पर और any time Disney plus Hotstar पर, और पाते रहे इसके सारे अपडेट्स को Times Of Media पर। Bye bye, take care.